If you want to become a rich man so must listen this story एक छोटे से लड़के की कहानी, एक अरबपति बनने की कहानी, एक छोटे से गाँव में एक लड़का रहता था, जिसका नाम राहुल था। राहुल बहुत ही समर्पित और मेहनती बच्चा था। वह हमेशा से ही दूसरों की मदद करने में और नई चीज़ों को समझने में रुचि रखता था। वह किसी भी बात को समझने और उसे अपने लक्ष्य की ओर ले जाने में महारत प्राप्त कर सकता था। राहुल के पास कोई धन नहीं था, लेकिन उसकी मेहनत की कोई कीमत नहीं थी। वह घर के अलावा अपने गाँव में भी काम करता था, ताकि वह अपने परिवार की मदद कर सके। राहुल के मन में हमेशा से ही यह ख्याल था कि उसे अमीर बनने का सपना पूरा करना है। एक दिन एक पुराने दुकानदार ने राहुल को एक पुरानी किताब दी। यह किताब वित्तीय नियमों और निवेश के बारे में थी। राहुल ने उसे ध्यान से पढ़ा और वह बहुत प्रभावित हुआ। उसे समझ में आया कि धन कैसे काम करता है और उसे कैसे बढ़ावा मिल सकता है। राहुल ने धीरे धीरे निवेश करना शुरू किया। शुरुआत में वह कुछ पैसे बचा लेता था और उन्हें धीरे धीरे बैंक में जमा करता था। फिर उसने अपने आप को और अधिक पढ़ाई और समझाने का मौका दिया। राहुल के पास अपनी मेहनत और ज्ञान का एक बड़ा संचय था। बड़ी मेहनत और संयम के बाद राहुल ने अपना खुद का व्यापार शुरू किया। उसने एक नई तकनीक को उपयोग करके सुपरमार्केट की ऑनलाइन डिलीवरी शुरू की। लोग अपने सामान को आसानी से घर बैठे ऑर्डर कर सकते थे। राहुल की नवीनतम और अच्छी सेवा की वजह से उसका व्यापार बहुत तेज़ी से बढ़ता गया।
समय के साथ राहुल की कंपनी में लाखों ग्राहकों ने समर्थन दिया और वह एक अरबपति बन गया। उसने लाखों लोगों को रोज़गार दिया और अपने कर्मचारियों का ध्यान रखा। राहुल एक सफल व्यापारी बन गया और उसका सपना पूरा हो गया। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि अगर हम मेहनत करते हैं, ज्ञान प्राप्त करते हैं और समय परिस्थितियों का समायोजन करते हैं तो हम किसी भी सपने को पूरा कर सकते हैं। राहुल ने अपनी मेहनत, समर्पण और संयम के माध्यम से अपने जीवन को सुखी बनाया और अरबपति बन गया। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी तो इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अगर आपको भी ऐसी स्टोरी बनानी है तो कमेंट करें। Thank you.